एशिया वर्ल्ड का सबसे बड़ा रोस्टर Carryminati इंडिया का रहने वाला है। इसको यूट्यूब की तरफ से सिल्वर प्ले बटन और गोल्डन प्ले बटन दोनों मिल चुके हैं। 17 मिलियन इसके सब्सक्राइबर हैं। आखिर Carryminati की वीडियो क्यों डिलीट कर दी गई? Carryminati की डिलीट होने वाली वीडियो का टाइटल Tiktok विद यूट्यूबर्स था। वीडियो डिलीट होने की दो ही वजह हो सकती हैं, एक तो इसकी यूज की हुई लैंग्वेज और दूसरा टिकटॉकर्स की कंप्लेन्स। Carryminati ने इस वीडियो में टिकटॉकर्स को बुरा कहने के साथ साथ अपनी स्पीच में गालियां भी यूज की। लगता है हमारी जनरेशन को इसकी गालियां कुछ ज्यादा ही पसंद आ गई। वीडियो रिलीज होने के बाद एक हफ्ते में ही Carryminati के 2 मिलियन सब्सक्राइबर बढ़ गए। इस वीडियो पर ना सिर्फ सोशल मीडिया ने बल्कि इंडिया के न्यूज़ चैनल्स ने भी डिस्कस की। इतनी ज़्यादा रेटिंग होने के बावजूद यूट्यूब ने इस वीडियो को डिलीट कर दिया। अब Carryminati के चैनल को तो खतरा है ही, इसके साथ साथ अदर roasting चैनल्स वाले भी अलर्ट हो जाएं। अगर हम YouTube की guideline को देखें तो ये एक क्राइम है, किसी पर उंगली उठाना या किसी को बुरा भला कहना। ना सिर्फ YouTube guideline में बल्कि रियल लाइफ में भी क्राइम है। No more roasting videos, YouTube जल्द ही अपने न्यू रूल्स की अनाउंसमेंट करेगा। Mrnomanaleem भी आ गए मैदान में। Mrnomanaleem का कहना है कि 14 से 18 साल के जो बच्चे होते हैं उनको ऐसी गालियाँ, ऐसी लैंग्वेज पसंद होती है। फिर वो ना सिर्फ ऐसे चैनल्स को सब्सक्राइब करते हैं बल्कि ऐसा हेट सीख कर दूसरों पर अप्लाई भी करते हैं। Mrnomanaleem की यूट्यूब के रिप्रेजेंटेटिव से बात होने के बाद ये पता चलता है कि इन फ्यूचर roasting चैनल्स बंद भी किए जा सकते हैं या फिर एसओपीज दे दिए जाएं जिनको फॉलो करके roasting चैनल्स बरकरार रह सकते हैं। दूसरी तरफ अर्निंग एंड लर्निंग के स्टार शफीक जाफरी भी इस बारे में बता रहे हैं। शफीक जाफरी का कहना है कि अगर यूट्यूब किसी वीडियो को डिलीट करता है तो फिर वो ओनर को एक चांस देता है जिसमें वीडियो creator अपनी वीडियो के लिए अपील कर सकता है। Tiktok को यूट्यूब के साथ कंपेयर करने पर जितनी भी वीडियोस बनी हैं उनमें से बहुत सारी यूट्यूब डिलीट कर चुका है। वीडियो creator की अपील के बाद एक बार फिर यूट्यूब वीडियो को एनालाइज करता है। यह हकीकत है कि यूट्यूब पे बहुत सारी वीडियोस ऐसी पड़ी हुई हैं जिसमें बैड लैंग्वेज यूज़ हुई है, लेकिन ये वीडियोस रिपोर्ट नहीं होती। Carryminati की वीडियो काफ़ी रिपोर्ट हो चुकी है। जब वीडियो रिपोर्ट हो जाए तो वो यूट्यूब के कंट्रोल में आ जाती है और बहुत सारी रिपोर्ट पर यूट्यूब इस वीडियो को डिलीट कर देता है और creator के लिए नए रूल्स बना देता है। कहा जा रहा है कि अगला टारगेट ducky bhai को किया जा सकता है, क्योंकि ducky bhai भी Tiktok विद यूट्यूबर टॉपिक्स पर roasting कर रहे हैं। क्या ducky bhai की वीडियोस पर भी रिपोर्ट हो सकती है? leaningearning शफीक जाफरी का कहना है कि डोंट वरी ducky bhai, हम आपके साथ हैं। अब roasting चैनल्स के लिए बस एक ही एडवाइस है कि वो जिसकी भी roasting करें उसकी परमिशन के साथ करें। roasting चैनल बनाने का फर्स्ट रूल तो यही है, लेकिन आप लोग उसे फॉलो नहीं करते। Carryminati को तो अब ऊपर वाला ही बचाए। इन्फॉर्मेटिव बातें जानने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।